प्रणाम, नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका उस कार्यक्रम में जिसका नाम है हे प्रभु आनंददाता। और एक और नया एपिसोड लेकर हम आपके सामने हैं। जैसा पहले भी हम कह चुके हैं कि कुछ परिस्थितियां रही, हम नहीं आ पाए, लेकिन अब आपको निरंतर नए एपिसोड और सबसे महत्वपूर्ण जो आप सुनना चाहते हैं जिन विद्वान वक्ता को, और हमने एक छोटा सा इसमें ऐड भी किया है अपने इस कार्यक्रम में कि अब हम आपके यानी दर्शकों के प्रश्न ऑडियो क्लिप के तौर पर हम मंगाते हैं और हमें लगता है कि वो ज़्यादा अच्छा है कि आप अपनी जिज्ञासा, समस्या या सुझाव या विश्लेषण के विषय जो भी रखना चाहें, तो आज पहले हम सुन लेते हैं कि आज का प्रश्न हमें आ, क्या कह रहा है, हमारे विद्वान वक्ता से किस तरह से क्या पूछ रहा है, फिर हम आगे बढ़ते हैं।
गोस्वामी जी नमस्कार, मैं शैलेंद्र सिंह राजपूत छिंदवाड़ा से। गोस्वामी जी, भक्ति मार्ग में पीड़ा का बड़ा उल्लेख मिलता है। पीड़ा फिर चाहे वो दिल की हो, कोई मानसिक पीड़ा हो या कोई शारीरिक पीड़ा। कई बार ऐसा लगता है कि पीड़ा के बिना अध्यात्म की यात्रा करना बड़ा मुश्किल है। मैं आपसे पूछना चाहता हूं कि क्या वाकई में पीड़ा के बिना भगवान को नहीं पाया जा सकता? क्या कोई आनंदित होकर भगवान तक नहीं पहुंच सकता?
बड़ा सुंदर प्रश्न है ये भी, क्योंकि हम देखते हैं कई बार उपासकों को, साधकों को, और एक बड़ी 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 पारंपरिक एक अवधारणा है कि हिमालय की कंदराओं में वहाँ निरंतर बर्फ के बड़े बड़े पिंडों के बीच में बैठ के शरीर को तपाना और गलाना ईश्वर प्राप्ति का ध्येय है या ईश्वर प्राप्ति वैसे ही संभव है। आ, मैं इस पर टिप्पणी करने का अधिकारी नहीं हूँ, न मेरी विज्ञता और न मेरा ज्ञान उस स्तर का है। तो सीधे शैलेंद्र जी के इस प्रश्न को लेकर नवरात्रि के इस पावन पर्व पर, जबकि अब अष्टमी और नवमी की धूम होने वाली है और दशहरा भी एकदम निकट है, तो हम सीधे इस प्रश्न को लेकर चलते हैं अपने विद्वान वक्ता, भगवत गीता के अध्येता, मानस मर्मज्ञ प्रोफेसर डॉक्टर सुरेंद्र बिहारी गोस्वामी जी के पास। प्रणाम कर रहा हूं गोस्वामी जी, और ये भी एक बड़ा अलग तरह का प्रश्न है।
बहुत अच्छा प्रश्न ने पूछा है और ये लोकहित में है।
जी।
ये सारे भक्ति मार्ग पर चलने वाले लोगों के लिए एक बड़ा सार्थक प्रश्न है। लेकिन इस प्रश्न को थोड़ा इसमें इस प्रश्न की मूलता को प्रश्नकर्ता को समझाना आवश्यक है।
जी।
सबसे पहली बात यह है, भक्ति और पीड़ा का कोई संबंध नहीं है।
आहा, क्या बात है, बहुत सुंदर, बिल्कुल जी जी जी, वही मेरे प्रश्न में मन कौन जी मन में कौन रहा था ये प्रश्न।
सारी पीड़ाओं की जो औषधि है वो भक्ति है। <laughs> तो आपके अंतर्चित्त में, आपके संसार में, आपके अंतरंग बहिरंग क्षेत्र में, आपके परिवेश में जितने भी पीड़ा, तनाव, कष्ट, सारी प्रक्रियाएं, हमारे यहाँ तो बोलचाल में लोग कहते हैं कि चौरासी का चक्कर तब तक पूरा नहीं होगा जब तक तुम भक्ति के मार्ग में नहीं चलोगे।
हाँ। हम्म।
तो भक्ति मार्ग नहीं है, ध्यान रखिएगा।
हम्म।
भक्ति तो जो है मंजिल है, मार्ग जो है ज्ञान वैराग्य का है, मार्ग जो है अलग अलग पंथ दर्शन का है।
हम्म हम्म। अच्छा जी। हाँ।
भक्ति तो मंजिल है जहां पर आपको पहुंचना है।
जी जी जी।
भक्ति वो महारानी है जिसके सेवाधारी हैं ठाकुर जी। ध्यान रखिएगा, उसका नाम सुनकर ठाकुर जी देखते हैं किसके हृदय में मैया भक्ति आई, वहीं खड़े हो जाते हैं।
अच्छा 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 जी।
ये भक्ति है यहाँ।
हम्म।
आप ये समझ लीजिए भक्ति राधा है, आप ये समझ लीजिए भक्ति दुर्गा है, आप ये समझ लीजिए भक्ति सीता है, आप ये समझ लीजिए भक्ति पार्वती है, आप ये समझ लीजिए भक्ति सरस्वती है।
वाह वाह। हम्म। हम्म। हम्म।
जो भी संसार में जितने की शक्ति है वो भक्ति है।
भक्ति है।
भक्ति शक्ति का पर्याय है, शक्ति से ही भक्ति है और भक्ति से ही शक्ति है।
हम्म। हम्म।
तो भक्ति औषधि है पीड़ा शमन के लिए।
हम्म।
ध्यान रखिएगा, भक्ति में पीड़ा होती है, ये बात विरोधाभास का तत्व है।
हम्म।
अर्थात आप भक्ति के तारतम्य में नहीं जुड़े हैं। पहले आप समझ लीजिए भक्ति उत्पन्न कैसे होती है। ऐसा थोड़ी है कि आप लोगों को इकट्ठा करें। आप पूजा की बात कर सकते हैं, आप कर्मकांड की बात कर सकते हैं, आप तपस्या की बात कर सकते हैं, आप उपवास की बात कर सकते हैं।
हम्म। हम्म।
यहाँ पर कष्ट हो सकता है, ये साधना की विषय वस्तु है।
हम्म। हम्म।
आपने भी कहा कंदराओं में बैठे हुए एक वो तो उन्होंने बड़ी हठ योग से अपने आप को साध रखा है और नाम जप कर रहे हैं और तपस्या कर रहे हैं और एक पैर में खड़े हैं। ये सारी प्रकार की चीजें तप मार्ग है, भक्ति नहीं है।
हम्म।
भक्ति तो संसार में सुगमता की पराकाष्ठा को आपको परमात्मा ने प्रदान किया है।
प्रदान।
लेकिन भक्ति ऐसी नहीं हो सकती कि चलो अपन भक्ति करें, ऐसा नहीं होता। भक्ति कब आती है आपके हृदय में, ध्यान रखिएगा।
वाह जी जी।
इस सोच लेने से कि मैं बहुत बड़ा भक्त हूं, मैं हूं तो भक्त हो ही नहीं सकता। मैं और भक्ति में कहीं सामंजस्य नहीं है। आप ध्यान रखिएगा, तुलसी कबहू न पाइए रवि रजनी एक ठाम।
हम्म। हम्म। हाँ बिल्कुल ठीक है।
ध्यान रखिएगा, रवि और रजनी एक साथ नहीं हो सकते।
नहीं हो सकते।
तो भक्ति और मैं एक साथ नहीं हो सकते। जब मैं नहीं होता तब भक्ति होती है, ध्यान रखिएगा। तो मैं तिरोहित नहीं है, मैं यानी आपका अस्तित्व, मैं यानी आपका मन, मैं आपका दिख रहा। जब मैं भक्ति में रहता हूँ, प्यास लगती है तो पानी का गिलास नहीं रखा रहता, कोई तरीका है क्या? आपने पूजा को भक्ति समझ लिया, आपने आराधना को भक्ति समझ लिया।
हम्म। हम्म।
तो भक्ति हमारे यहाँ तो भक्ति का बहुत सुंदर वैज्ञानिक विश्लेषण किया गया है श्रीमद् भागवत में।
हम्म।
आपको लगेगा ना कि भक्ति मैया कैसे प्रकट होती है, तो भागवत में भक्ति अपने बारे में स्वयं बता रही है, मतलब हमें नहीं बोलना है।
जी। हम्म।
भक्ति प्रत्यक्ष है नारद के सामने और बता रही है कि मैं कौन हूं, अपना परिचय दे रही है।
भक्ति स्वयं बता रहे हैं। हाँ। हम्म। हम्म।
तो वो कहती है उत्पन्ने द्रविड़े साव हम।
हम्म।
वो बहुत सारे लोग तो समझ लेते हैं कि द्रविड़ देश में उत्पन्न हुई, ऐसा नहीं है।
<laughs> जी।
उस समय वो देश विदेश की बात, द्रविड़ देशे नहीं कह रहे, उत्पन्ने द्रविड़े साहम।
जी। हम्म।
जब मैं द्रवित होता है कोई तो मैं उत्पन्न होती हूं।
अरे क्या सूत्र है, वाह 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 वाह, बहुत सुंदर बात है।
जब कोई द्रवित होता है तब भक्ति उत्पन्न होती है। अब द्रवित किसी कारण से हो सकता है, करुणा से हो सकता है। वो हाथी जो है जिसका पैर खींच करके मगरमच्छ ले जा रहा है, विशाल मगरमच्छ संगी साथी सब छोड़ के चले गए हैं और आर्त भाव से वो पुकार रहा है कि हे जगत के ईश्वर, तुम चले आओ।
हम्म हम्म।
तो वहां उसकी आर्त भाव और करुणा से भक्ति उत्पन्न हुई है। तो भगवान दौड़े जाते हैं सुदर्शन चक्र लेकर के।
स्वयं चले आ, क्या बात,
आर्त भाव में जब ध्रुव को जो है ऊंचे पर्वत के शिखर से नीचे फेंक रहे हैं, और ध्रुव ने नीचे की गहराई देखी, प्रहलाद ने प्रहलाद ने देखा कि नीचे कितना गहरा है। अब हिरण्यकश्यप ने कहा फेंक दो इसको नीचे पहाड़ की चोटी से। उसे देखा ये हिमालय की इतनी ऊंची चोटी, अब आप मेरे को नीचे फेंकोगे। पांच साल का प्रहलाद है। तो उसको कह रहे हैं हाँ तुम्हारे पिताजी ने कहा है तो अब हमको फेंकना है। और जब धक्का देने लगे उन नीचे देखा उनने, उन्होंने कहा परमात्मा ये मैं कहाँ आ रहा हूँ, हे प्रभु नारायण मुझे अपनी गोद प्रदान करो। करुणा से आर्त भाव से पुकारता है तो परमात्मा आकर उसे अपनी गोद में ले लेते हैं।
वाह
ये जो आर्द्रता है ये उससे भक्ति उत्पन्न होती है।
वाह वाह, बहुत सुंदर बात है, क्या बात
तो क्या कभी तुम्हारे मन में आर्द्रता आई? आर्द्रता में पीड़ा थोड़ी होती है, करुणा होती है, तब करुणा निधान आते हैं, द्रवित होते हो आप।
आई है, ठीक बात, करुणा, करुणा निधान होता है। हाँ हाँ जी,
तो पीड़ा और करुणा में बहुत अंतर है।
बहुत अंतर है।
कोई जरूरी नहीं कष्ट आपके जीवन में ही आ रहा हो, दूसरे के कष्ट को देखकर अगर तेरे आंखों से आंसू निकले तो भक्ति आ गई हृदय में।
आ हा हा, बहुत सुंदर सूत्र है, बहुत सुंदर सूत्र है, बहुत सुंदर सूत्र है।
तुम तो अपनी पीड़ा लेकर बैठे हो कि मैं पीड़ित हूं भक्ति मार्ग में। अरे मैं हो तो पीड़ित हो, मैं नहीं होता तो तुमने दूसरे को देखकर पीड़ा की है।
हाँ, मैं और मैं भक्ति दोनों विरोधाभासी है।
विरोधाभासी शब्द है वहां पर, ध्यान रखिएगा। तो उत्पन्ने द्रविड़े साहम, द्रवित होने से भक्ति उत्पन्न होती है। और वृद्धिम कर्नाटके गता, बहुत बोल लिया तुमने संसार में, बहुत सुना लिया तुमने संसार में, बहुत प्रवचन कर लिया, भाषण कर लिया, कथा सुना ली, सुन लिया। वृद्धिम कर्नाटके गता, सुना क्या किसी को?
अरे आहा हा हा हा, <laughs> वाह वाह वाह, क्या बात है, हाँ हाँ हाँ, वाह,
ये कर्ण में बैठी हुई पिशाचनी जो है तुम्हारी विषयों के संगीत सुनने वाली, तुमको अच्छा अच्छा सुने तो भक्ति अच्छी चल रही है और बुरा सुने तो भक्ति बुरी चल रही है। किसी ने तुमको टोक दिया तो बुरा लग गया कि अरे मैं भक्ति के मार्ग में हूं, अब ये भी पीड़ा सहना पड़ेगा।
बुरी चल रही,
तुकाराम जी भक्त थे, आप बता दीजिए तुकाराम जी की किसी ने प्रशंसा की हो उनके सामने बैठ के और वो उसमें गाते हो कि कोई कहता हो कि तुकाराम जी आप तो बहुत अच्छा भजन गाते हैं तो आप गाइए, आप कितने बड़े भक्त हैं।
ठीक बात।
तुकाराम जी किसी दूसरे के लिए थोड़ी भजन गाते थे।
हम्म
तुकाराम जी को शिवाजी ने पालकी भेजी थी।
हम्म
जब सुना कि संत तुकाराम हैं और इतना नाम है उनका, तो तुकाराम जी के लिए उनने कहा कि मुझे दर्शन करने की इच्छा है, शिवाजी ने कहा।
हम्म
तो लोगों ने कहा बुलवा देते हैं। अरे बोले नहीं नहीं, संत जी को थोड़े बुलाएंगे, बोले उनको पालकी भेजो।
हम्म हम्म
तो पालकी आई तुकाराम जी को लेने के लिए। तुकाराम जी अपना पांडुरंगा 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 जप कर रहे थे बैठकर, जहां जगह मिली थी वहां पहुंचे। बोले क्या आई है, क्या क्या हो गया? बोले ये पालकी भेजी है राजा साहब ने आपके लिए, आपसे मिलना चाहते हैं, बुलाया है आपको पालकी में।
हम्म।
तुकाराम जी रोने लगे। तुकाराम जी ऊपर देख के बोलने लगे कि मेरे से क्या गलती हो गई परमात्मा, जाणूनी अंतर टाली सील कर कर तुझे लाग ली है खोड़ी पांडुरंग बहुबोड़ी। मैं तुम्हारी इसलिए थोड़ी प्रार्थना कर रहा हूं कि राजा मेरे लिए पालकी भेजे, तुम नहीं आए, राजा को भिजवा दिया मेरे पास में।
अद्भुत अद्भुत, वाह वाह,
मैंने ये भक्ति राजा को प्राप्त करने के लिए नहीं की है, ये भक्ति तुझे प्राप्त करने के लिए की है।
ओहो,
तो आप ध्यान रखिए, वृद्धिम कर्नाटक था, आपने सुना, आपके इसमें विषयी तत्वों ने प्रवेश किया था, उसको हटाए। जब विषय रूपी पिशाचनी कर्ण पिशाचनी तुम्हारे कानों को मुक्त कर देती है और केवल तुम्हें सद्भक्ति और परमात्मा का गान सुन करके, बाबा तुलसी तो कहते हैं जे नहीं सुने राम गुण ग्रामा और जी सुदादुर जी समाना।
हम्म हम्म
तुम वो सुनकर हर्षित नहीं हो रहे हो तो तुम फिर मेंढक की तरह टर टर करने वाले हुए हो, है ना। तो ये वृद्ध, और फिर वो कहते हैं क्वचित क्वचित महाराष्ट्र।
बहुत हम्म
ध्यान रखिएगा, लोग तुरंत बोलते हैं महाराष्ट्र को बोल रहे होंगे। अरे भाई, ये देशों की बात नहीं है, ये शब्दों की महत्ता को समझिए और इन शब्दों के गूढ़ अर्थों को समझिए जो उस समय लिखा हुआ है।
हम्म
उस समय महाराष्ट्र नहीं है, क्वचित क्वचित महाराष्ट्र है।
हम्म
महाराष्ट्र क्या है? ये शरीर रूपी विश्व है, ये संपूर्ण शरीर विश्व है और इसके हृदय स्थल को हम महाराष्ट्र कहते हैं, जहाँ हृदयांगम है। तो कहती है कहीं कहीं किसी हृदय में मैं सम्मानित हुई, क्वचित क्वचित महाराष्ट्र।
हम्म
कहीं कहीं किसके हृदय में सम्मानित हुई? मीरा के हृदय में सम्मानित हुई।
हम्म
मीरा के संपूर्ण जीवन में मीरा ने कभी राणा से शिकायत की हो तो कहिए, मीरा ने कभी किसी महल से शिकायत की हो तो कहिए, मीरा ने कभी कहा हो आज मुझे प्यास लग रही है ठाकुर जी पानी दे दे तो कब तो कहिए।
कभी नहीं, कभी हम्म
मीरा ने कहा हो लोक लाज छोड़ दिया।
हम्म
मीरा तो ना पग घुंघरू बांध मीरा नाची रे, और मीरा जब नाच रही है तो मीरा को भान भी नहीं है नाचने का।
हम्म हम्म
ध्यान रखिएगा। तो कहीं मीरा के हृदय में, कहीं तुकाराम के हृदय में, कहीं रैदास के हृदय में, कहीं कबीर के हृदय में, कहीं तुलसी के हृदय में, कहीं शबरी के हृदय में, कहीं ध्रुव के हृदय में, प्रहलाद के हृदय में सुशोभित हुई क्वचित क्वचित महाराष्ट्र। लेकिन अपना दुखड़ा भी कह रही, जीर्णतम क्वचित क्वचित महाराष्ट्र जीर्णताम गुर्जरे यथा।
हम्म
और लेकिन जब इंद्रियों गुर्जर का अर्थ गुजरात नहीं है गुर्जर है, वो कहते हैं कि इंद्रियों के जीर्ण होने पर मैं खंडित हो गई। अर्थात जब लोग इंद्रियों के बस में हो गए, जब लोगों को मैं पीड़ा लगने लगी, जब लोगों को मैं ये समाधान नहीं मिलने लगा, जब लोग संसार को सोचते हुए मुझे ध्यान करने लगे, भक्ति एक नितांत व्यक्तिगत शून्यता की विषय वस्तु है।
हम्म हम्म
जो भक्त होता है वो संसार में रहते हुए भी संसार से विरक्त हो जाता है। चित्ते विश्राम तिष्ठति, वो विरक्त होकर संसार में वास करता है और सबसे मिलता है, लोकाचार करता है, संसार के कर्म करता है। भक्ति आनंद नृत्य की प्रतीक्षा करती है। क्या तेरा मन मयूर नाचता है? जब काले मेघ नाम रूपी छाते हैं तो तेरे मन में आनंद की नृत्य करने की इच्छा होती है। यदि होती है तो कहाँ पीड़ा?
क्या बात
संसार के पीड़ा के विरुद्ध शंखनाद है भक्ति।
हाँ हाँ हाँ, वाह,
वो औषधि महाऔषधि है भक्ति।
जी जी जी।
और जब तुम्हारे हृदय में इन प्रक्रियाओं के बाद एक स्पंदन आए, एक संगीत आए, जहां पर किसी प्रमाण की आवश्यकता नहीं है, भक्ति आकांक्षा नहीं है, भक्ति में कोई ऐसी क्रिया प्रतिक्रिया भी शामिल नहीं है।
हम्म हम्म हम्म।
भक्ति देखती जब आप एकदम तृप्त हो जाते हैं, जब आपको कुछ नहीं चाहिए। भक्ति देखना है तो गोपिकाओं का चरित्र सुने। अभी मैं देख रहा था नवरात्रि में बहुत सारे लोग जो है वो मैया की भक्ति में लीन है करके गरबा नृत्य कर रहे थे।
हम्म।
तो मैं बड़ा आनंदित हुआ कि इतने लोगों के हृदय में मैया आ गई, लेकिन क्या नृत्य करते समय तुम्हारा ध्यान अपनी वेशभूषा पर है? क्या नृत्य करते समय तुम्हारा ध्यान इस बात पर है कि कौन सा गीत चल रहा है?
हम्म।
क्या नृत्य करते समय तुम देख रहे हो कि कौन कौन तुम्हें देख रहा है? क्या नृत्य करते समय तुम सच संवर के लोगों के लिए आए हो, दिखाने आए हो, या मैया के समक्ष आए हो कि माँ तू आई थी ना, महतारी आई तो मुझे लगा कि आज मेरा मायका हो गया यहाँ, आज मेरा घर हो गया यहाँ, आज मुझे गोद मिल गई यहाँ, और मैं झूम कर नृत्य करने लगा।
देखा। हम्म।
और कब नृत्य करने लगा मुझे नहीं मालूम। भक्ति का प्रकाट्य हो जाए, जीवन में परमानंद परम शांति हो जाए, संपूर्ण समग्र संसार में ऐसी आनंद की वर्षा होने लगे, तब तो मैया उस काल में प्रकट हुआ करती थी।
हम्म। सही।
आप वृंदावन घूम आइए, आपको लगेगा ओ भक्ति के स्थान में घूम आए, भक्ति थोड़ी मिली आपको, नहीं मिली आपको।
हम्म।
आप तीर्थों में घूम आइए, आप गलियारों में घूम आइए, भक्ति तो घर में ही बैठी है आपके पास, और घर में नहीं आपके हृदय में बैठी है आसपास। आप द्रवित तो होइए, आप करुणामय तो होइए, आप उसकी इच्छा में एक दो पल आंसू निकाल करके कहिए कि मुझे तुम्हारी याद आ रही है, लेकिन अगर पीड़ा लगे तो भक्ति नहीं करना।
हम्म। हम्म।
और भक्ति मैं कर रहा हूं ये भ्रम छोड़ देना, वो तो स्वयं प्रकट हो जाती है। फिर जो कुछ करोगे वही कराएगी, और वो केवल आपके जीवन में आनंद आनंद और आनंद ही देगी।
हम्म। करुणा और कहीं ना कहीं एक द्रवित होने का भाव, ये भक्ति के लिए मुझे लगता है जितना मैं समझ पाया आपको कि ये जो भाव है ये कहीं ना कहीं भीतर एक ऐसा तत्व और या एक ऐसे वातावरण का निर्माण करता है जो हमें प्रभु से जोड़ता है। तो ये जो आर्द्रता है इसकी तो घोर कमी देखता हूँ गोस्वामी जी आज के समय में।
नहीं, यहाँ भी एक बात समझिए,
हम्म।
संसार में जितनी भौतिकता बढ़ी,
हम्म।
संसार के लोगों ने जितना भौतिक प्रगति किया, अब आप देखिए लोग जो है चूल्हे का बना हुआ भोजन खाने के लिए तरसते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
चूल्हे का बना हुआ, वो क्या कहते हैं, धुआं वाला भोजन कहते हैं उसको, हैं कि हाँ, उसके लिए तरसते हैं।
चूल्हे का बना हुआ। <laughs> स्मोकी। <laughs> जी।
लिखा हुआ अनाज वो महंगा होता है जिसमें लिखा रहता है ये बिना रासायनिक पदार्थों के गांव से बना हुआ सब्जी है, तो चार गुना महंगा हो जाता है।
जैविक, जैविक, हाँ बिल्कुल।
आप समझिए मेरी बात को। तो अब लोगों ने क्या हुआ, भौतिकता तो बढ़ा ली, लेकिन ये भौतिकता बढ़कर ताप बनकर आ गई तुम्हें।
हम्म। हम्म।
आदि भौतिक ताप इसी को कहते हैं।
हम्म।
देखिए, भक्ति मिलती है अध्यात्म में, त्रिताप होते हैं हमारे जीवन में, दैविक, दैहिक, भौतिक तापा।
हम्म। जी हाँ, दैहिक भौतिक तापा जी।
तो ये भौतिकता जितनी सीमा से ज्यादा बढ़ गई तो आप उतने ज्यादा आलस्य हो गए, आप आलसी हो गए।
हम्म। हम्म।
बटन दबाया तो पंखा चलने लगा। वो आप ये समझिए, आज के जीवन में जितना सुख एक सामान्य मनुष्य के जीवन में है, एक जमाने में राजाओं को वो प्राप्त होता था।
हम्म।
पंखा राजा के यहाँ होता था, पानी जो है राजा को वहाँ हाथे बैठे मिलता था। आप तो बटन दबा रहे हैं तो पानी है, नल में पानी है, इधर पानी है, सोने के लिए सुंदर गद्दे तकिए लगे हुए आपके पास। ये तो राजाओं का सुख था उस समय में।
हम्म।
जिन महलों को आप घूमने जाते हैं वहाँ देखते क्या हैं आप?
हम्म।
यही कि ये सब सुख जिनको मिल जाता था वो राजा कहलाता था।
राजा कहलाते हैं।
लेकिन भौतिकता इतनी बढ़ी कि प्रत्येक व्यक्ति राजा हो गया।
हम्म।
प्रत्येक व्यक्ति राजसी ठाट में रहता है अपने जीवन में, उसके पास सब सुख सुविधाएं चाहिए, दूरदृश्य चाहिए, फोन में बात चाहिए, हर चीज में ऑर्डर चाहिए, तो ये तो सब सुख है आप।
राजा हो गए। हम्म।
लेकिन क्या तुम मन के राजा हो पाए?
बिल्कुल।
तुमने सब जीता, सब सुख किया, एक भूखा रख दिया, एक, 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 एक भूखे व्यक्ति को और बढ़ाया। भूख में करुणा नहीं आती,
हम्म। हम्म।
भूख में निष्करुणा भवंती।
हम्म। हाँ,
जितने भी लोग करुणा की तलाश में हैं उनने भूखा रखा है ना उससे, तो वो तो तलाश रहा है कि कहाँ उसे मिले, किसे भूखा रख दिया। तन को तृप्त किया, मन को भूखा रख दिया।
क्या बात है, वाह वाह।
मन का भोग है भक्ति, मन का भोग है भक्ति, तो वो आए ही नहीं ना मन में।
हम्म। हम्म। भोग है भक्ति। हाँ। हाँ।
और करुणा उपजने के लिए देखिए बहुत सुंदर बात रामायण में कही, परमात्मा को कहते हुए हनुमान जी परमात्मा की विशेषता बताते हुए कहते हैं प्रणत पाल रघुनायक।
हम्म। हम्म।
वो छोड़िए, जितनी भौतिक ताप साप है सबको भूलने तैयार हैं वो।
हम्म।
मेरे राम तो ऐसे हैं कि उनका सेवक आया है, तुम अभी कह दो कि क्षमा मांगता हूं तो वो मैं उनकी तरफ से क्षमा कर दूंगा। कमाल का भक्त है, मैया को मेरे को दे तो मैं ले जाता हूं, वो क्षमा कर दिया।
<laughs> वाह वाह वाह।
प्रणत पाल रघुनायक करुणा सिंधु खरारी, वो करुणा के सागर हैं, वो इनमें करुणा ही करुणा है, ध्यान रखिएगा।
जी। हाँ हाँ। वाह वाह वाह। करुणा निधान है। जी जी।
और गए शरण प्रभु राखिए तब अपराध विसार। गीता कहती है मनमना भव मद भक्तो माद्याजी मां नमस्कुरु और मामे वैशति सत्यम ते प्रतिजानो प्रियोस्मि में। छोड़ना मेरे लिए, सारे कर्म मुझ में विसर्जित कर, सब कुछ मेरे ऊपर छोड़ दे दे, तेरा भुखाली वंदना करते हैं, तेरा तुझको अर्पण क्या लागे मेरा, लेकिन वो उसके पीछे रहता है, नहीं नहीं मेरा मेरे पास, तेरा देगा वो, तेरा अर्पण तो जो कुछ तेरे को दिया है वो भी अर्पण नहीं कर रहा है।
हम्म। हम्म। <laughs> जी। बहुत सुंदर, बहुत सुंदर, बहुत सुंदर, वाह,
पूरा जीवन, पूरा संसार, पूरा समग्र तुझे पशु नहीं बनाया।
बहुत सुंदर।
पशुओं ने भक्ति सीख ली, मनुष्य नहीं सीख पाया।
वाह, ऐसा लगता है कि फेफड़ों में ताज़ी हवा का कोई बहुत गहरा भाव भर गया मन में, क्योंकि आ, हमने एक और प्रणाली बड़ी निर्मम विकसित कर ली है कि हम अपनी आंखों में जिस पट्टी को बांध कर चलते हैं, ना हम उसे उतारते हैं ना किसी को उतारने देते हैं। यही संत या विद्वानों की आवश्यकता बहुत गहरी होती है, जैसे एक विद्वान हमारे साथ है। कितना सुंदर उत्तर आज हमें मिला है कि भक्ति में पीड़ा का कोई स्थान ही नहीं है। भक्ति तो करुणा की खाद से उपजती है, और करुणा भी ऐसी कि अपनी ही पीड़ा नहीं, इस जगत में किसी भी प्राणी की पीड़ा को देखकर जो करुणा उपजती है वो ईश्वर से जुड़ती है।
और अहंकार करना या ये मानना कि शरीर को कष्ट दे के, क्योंकि नवरात्रि का पर्व उस समय चल रहा है, कई लोग मैंने भी देखा कील पर लेटे हैं, कुछ अपने शरीर पर ज्वारे उगा रहे हैं, अपनी अपनी मान्यता है, इसको लेकर कोई आ, ऐसा भाव नहीं है कि ये नहीं करना चाहिए।
नहीं, उससे आप कह सकते हैं वो साधना है, वो तपस्या है, वो व्रत पूजा है, वो हठ योग है।
जी, वो साधना है, वो साधना है, वो भक्ति का, हाँ, वो व्रत पूजा, ठीक बात है, भक्ति की कर रहे हैं।
बात भक्ति की कर रहे हैं।
और भक्ति, साधना, उपासना इनसे भिन्न है। भक्ति के लिए ना ईश्वर की मूर्ति की जरूरत है, कहीं भी बैठे बैठे उस आर्द्र भाव से आप जुड़े और आपको ऐसा लगेगा कि मन ही वृंदावन हो गया, मन ही अयोध्या हो गया, मन ही काशी हो गया, मन ही सोमनाथ हो गया, मन ही वैष्णो देवी हो गया। इस भाव को खूब अनुभूत करिए। गरबा करते समय भी किसी क्षण उस तल पर कुछ सेकंड्स के लिए मैया की उस छवि में समा जाइए मन के साथ। भूल जाइए कौन सा संगीत बज रहा है, भूल जाइए आपने क्या पहना है, मिसेस शर्मा, मिसेस, मिसेस गुप्ता आपकी ड्रेस देखकर क्या सोच रही हैं, दोस्त आपकी सेल्फी ले रहे हैं कि नहीं ले रहे हैं, भूल जाइए इसको। थोड़ी देर के लिए माँ से जुड़ जाइए और उसी क्षण आपकी आंखों से कितने आंसू बहने लगेंगे आपको पता नहीं चलेगा। बड़ा आनंद आएगा गोस्वामी जी। अगले एपिसोड में एक और विषय लेकर उपस्थित होंगे। नवीन एपिसोड्स हैं ये, नए एपिसोड्स हैं। Seven triple zero nine six nine double four zero अपनी प्रतिक्रिया भी भेजें और कोई प्रश्न और सुझाव हो तो ऑडियो क्लिप बना के छोटा सा एक मिनट से भी कम समय का भेज दीजिए, हम अपने विद्वान वक्ता के समक्ष रखेंगे। पुनः प्रणाम आपको और अनुमति दीजिए। नमस्कार।